मुर्दाबद, शर्म करो हया करो, शर्म करो हया करो, शर्म करो हया करो, शर्म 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 करो, शर अगर कि अनु दरना असीर की बैटी बात कर रहे हूं आज यहां पर हम मुकमल पांच दिन से दरना लगा गेरत गवारा नहीं करती कि हमारी खवातिन रोड़ पे हो और हम घर में आराम से आज ये शंदूर में पोलो देखने के लिए गए हुए है और आज उनको एक जर्रा ब कोई मजभी दरना नहीं है हमारा जो मक्टब है वो मक्टब एहले तश्यी है हमारा मकसद फसाद भेलाना शेर भेलाना नहीं है हमने बहुत सबर और हम मुलका मुझार किया है हमने बहुत सबर किया है हमसे बहुत महुनते भी मांगी गई हमने इस कौम मुमलिकत पाकिस्तान में अमनों इस तेहकाम पर करार रहने के लिए हमने बहुत सब्रों ताहमल का मुझारा किया है हम आज तक रोट पे नहीं निकले थे आज इस आला हुकमरान की वज़ा से इसका तारवान की वज़ा से आज हम रोट पे निकलने पे मजबूर हो गए हम माएं बेहने आज रोट पे क्यों निकली हैं अपने जल्म से तंग आके हम आज रोट पे निकली हैं अरी है इदर लेकिन अभी तक कुछ तो हया करें कुछ तो शर्म करें यह हुकमरान कुछ तो हया करें इनकी भी माएं हैं इनकी भी बेहने हैं आज पांच दिनों से हम रोट पे हैं कोई आला एक् तालिबात मनजूर नहीं होंगे 3rd omkyber पे हमारे 14 असीरों कॉश भे benya Κेष पे जिसकी कोई बनियाद ही नहीं जिसकी कोई बनियाद ही नहीं एक तालिब लियम्त की हकतीर बच्चे बाहर निक्ले तैंडा दुन अ सुबा से शाम से शाम तक लाता अधादाद फाइरिंग हो गई गिलगित में, वो सब को पता है, रेंजर्स वालों ने अंडादून गिलगित में फाइरिंग शुरू कर दी, यहां तक कि माल मवेश्यू तक रहम नहीं हुआ, हमारे साथ शहुदा समय दो स्यदानियों को शहीद किया उनोंने, उनके कातिल हमें दिखाए उनके कातिल लाकि हमें दे, असीर मिले थे उनको बंद करके जेल के सलाखू के पीछे, पिछले आच साल से वो जेल के सहबतें बरदाश कर रहे हैं, किस बुनियाद पे उनको बंद किया है, क्या सबूत है उनके पार, किस बुनियाद पे उनको बंद किया है, जेल के बेमार करवा कि उनको कोई होस्पिटल में एडमिट है उनको रेफर किया हुआ है वहां भी उनको जहनी टार्चर दी जा रही है होस्पिटल में भी उनको सुकून से जहां इलाज के लिए लेके आए वहां भी उनको सुकून नहीं है वहाँ भी उनको जहनी टर्चर दी जा रही है ये कोज से इनसाफ है ये कोज से गोर्मेंट है इदर हमारे हुकूप नहीं है इदर हमारा हक नहीं है ये इलाका हमारा नहीं है ये इलाका ये सरजमीन गिलगित पल्तिस्तान शोहदा की सरजमीन है शोहदा के खून से ये जमीन सरसबज हुई है ये मत समझे ये आला हुकमरान ये इनके बाप दादा की जागीर नहीं है ये हमारे बाप दादा की जागीर है हरा ये हमारा ये पेगाम इन आला इक्तिदार गट्दार गोर्मेंट में यहीं जोर मुजभमत करके यह बात करें यह गत्तार, गर्मेंट सुनने, यह मत समझे, यह चालाकिया हमारे साह नहीं करें, कि हम यह दरनाख खतम करेंगे, यह दरनाख किसी सूरड भी खतम नहीं होगा, जब तक हमारे 14-18 भाईज़त जवानत पे भी नहीं, जब तक यह दो भाएजद बरी होगे हमारे सामने लाकर कीा हम इनको अपने सात गड़ लेंके नहीं जाएंगे दब तक यह दरनक का नहीं होगा यह हमासा मतले रखने वाले अचेज हमारे भाएजद बरी होगे हमारे जब तक हमारा मुतालबह हाल हम यहां पर दर्ने पर ही रहेंगे हमारा धनक खतम नहीं होगा जब तक हमारे अध्यर को रिहाज ही किया जाए गा 14 सालों से अमरे शीर अननुगर्शियर बहे हैंस औरना गोर्मेंट ईतर्फ अगर कि अनु दरना अश अदाने असी रो रिहाई कारिया रेनो कारी नेवे अगर कि अनु गोर्मेंटे दरना कसु तो अना तिशेट एलक्षिन हो कारा सो तो अंटी जटे गाड़ी खड़ा बेन सक अशुट वी आईपी पेकिंग वान सक बेत अपती अनु रेसे कर बला है में असीरान कमेटी की तरफ से एक असीर की बेटी बात कर रही हूँ आज यहां पे हम मुकमल पांच दिन से दरना लगा रहे ना गोर्मेंट की तरफ से कोई आया है ना वफा की वज़ीर कोई भी नहीं आया यहां पे हम तप्ती दूब गर्मी में यहां पे इतना दर्ना दे रहे नारे लगा रहे गुर्मेंट पारी बेगेरत गद्दार हुकूमत जो है बिल्कुल टस्स मस नहीं है हम इदर मर रहे गर्मी में दरने दे रहे हर हमारे दिलों में जो दुख है ना हम बयान नहीं कर सकते हैं देख रहे पाँच दिनों से हमारी माए बहने छोटे बच्चे बुझरुक जवान रोडू पे आई चुके है आज पांच दिन हो चुके हैं और ये नाएल हुकूमत ये इंतजामिया कि जो कि रियासत मदिने का दावा करके आई थी आज ये शंदूर में पॉलो देखने के लिए गए हुए हैं तमाशा देखने के लिए गए हुए हैं और आज उनको एक जर्रा बराबर भी इहसास नहीं हैं इनको मसलमान तो दूर की बाद इनको इंसान कहना भी इनसानियत के तोहिन हैं हम पाकिस्तान की नजरियाती और जुगराफियाई सरहदू के मुहाफिज़ हैं लेकिन आज हमारी खवातीन आज हमारे बच्चे गिलगित बल्तिस्तान की तारीख में पहरी दफ़ एसा ये हमारी गेरत गवारा नहीं करती कि हमारी खवातिन रोट पे हो और हम गर में आराम से बैठे लेकिन मैं हैरान हू कितने बेगेरत है बेहिस है वो अवामी नुमाइन दे कि जो इस वक्त असम्बलियों में जाके अपने तरखाये तो बढ़ा रहे है अपनी मफ़ादाद तो हासिल कर रहे है लेकिन कौम की खातिर कोई टस्स से मसने है इस बेचारी कौम का पूछने वाला नहीं है सितम वाला है सितम क्या है शहिद भी हम होते है असीर भी हम होते है 13 एक्तु swag Cake में मेरे गर की मेरी बेहन को जخमी किया गिया मेरी सेधानियों को, मेरे रिष्टेदारों को शहीद किया गिया, साथ मुमिनीं को शहीद किया, उनका एक कातिल भी गिरिफतार नहीं और बलवेगी केस में इतने चोदा है सीरू को सद्रा सालू से रगड़ रहे, उन पर कोई जुर्म भी साबिन नहीं है, लाए अदालितिक कारवाई को, जुडिशल कारवाई को पबलिक करें, दिखाए क्या हो रहा है, करते हैं, करना दिये हुए बेटे हैं, मूख और प्यास गर्मी बरदाश करें, लेकिन ये जुल्म इनको नतर नहीं आता, इन्शालला, वो वक्त दूर नहीं है, कि जालिम नाकाम होगा, नामुराथ होगा, और मखलूम को फता और कामिया भी हासल होगी, लाह ताला, बना होगा दो